हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। बहुत स्वागत है आपका exam guruji चैनल के डेली current अफेयर के वीडियोस में। आज है 2 अगस्त 2018 और आज के वीडियो की यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो विजिट कीजिएगा हमारी वेबसाइट examguruji.in या हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दोनों के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको हमारे कोर्सेज के बारे में जानकारी दे दूं। MPPSC 2019 के लिए वीडियो कोर्स, MPSI 2018 के लिए वीडियो कोर्स और संविदा वर्ग 2 वर्ग 3 के लिए वीडियो कोर्स अवेलेबल है। उसके लिए आप विजिट कीजिएगा हमारी वेबसाइट examguruji.in या हमें कॉल कीजिए 09826590517 पर। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। में सबसे पहले बात करेंगे हम कल के हमारे पढ़े गए current अफेयर के प्रश्नों की, उसका रिवीजन करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। पहला प्रश्न हमने कल पढ़ा था कि संयुक्त राष्ट्र के ई गवर्नेंस इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा, तो इसमें जो भारत का स्थान है वो है 96, 96वां स्थान। दूसरा प्रश्न था कि यूनिफाइड कमांडर्स कॉन्फ्रेंस यानी कि UCC 2018 कहाँ आयोजित की गई और इसका आयोजन किया गया नई दिल्ली के अंदर। तीसरा प्रश्न था कि किस मंत्रालय द्वारा डीप ओशियन मिशन का अनावरण किया गया है, तो इस मंत्रालय का नाम है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय। चौथा प्रश्न था कि किस देश ने भारत को सामरिक व्यापार प्राधिकरण फर्स्ट या STA first देश का दर्जा प्रदान किया है, तो ये दर्जा प्रदान किया गया संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। पांचवा प्रश्न है कि कौन TCS को पीछे छोड़कर भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है, तो ये कंपनी है रिलायंस। छठवां प्रश्न है कि किस राज्य ने संचार क्रांति योजना के तहत मोबाइल तिहार नामक एक स्मार्टफोन वितरण योजना शुरू की है, तो इसका नाम है छत्तीसगढ़। सातवां प्रश्न है कि किस राज्य ने अपने पहले गो अभ्यारण्य के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, तो ये जो राज्य है इसका नाम है राजस्थान। आठवां प्रश्न है कि किसे राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो ये राज्य ये हैं गोपाल कृष्ण गांधी साहब। नौवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय भौतिकी ओलंपियाड में कितने भारतीय विद्यार्थियों ने स्वर्ण पदक जीता, तो ये पांच भारतीय विद्यार्थी, याद रखिएगा ये प्रभात कोहली नहीं, पांच भारतीय विद्यार्थी जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता। और 23वां प्रश्न है कि 10वां प्रश्न है कि 23वीं एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन अप्रैल 2019 में कहां किया जाएगा, तो इसका आयोजन किया जाएगा कतर के अंदर। तो ये थे हमारे कल के current अफेयर के प्रश्न रिवीजन वाले, और अब बात करेंगे आज के current अफेयर के प्रश्नों की। पहला प्रश्न है कि मंत्रिमंडल ने 7 राज्यों में कितने नए केंद्रीय विद्यालय स्थापित करने को स्वीकृति प्रदान की है, तो ये जो है 13 नए विद्यालय स्थापित करने की स्वीकृति प्रदान की है मंत्रिमंडल की आर्थिक मामलों की समिति में। डिटेल में हम चर्चा करते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अध्यक्ष हैं आर्थिक मामलों की समिति के, और उस समिति ने 7 राज्यों के अंदर 13 नए केंद्रीय विद्यालय यानी कि केवी जिसे कहा जाता है खोलने की अनुमति दी है। उसके साथ ही इसी समिति ने मध्य प्रदेश का रतलाम जिले के अंदर एलोत जगह है, वहां पर दूसरा जवाहर नवोदय विद्यालय यानी JNV खोलने की को मंजूरी दी है। तो याद रखिएगा एक जिले के अंदर एक ही JNV Jawahar Navodaya Vidyalaya होता है, लेकिन रतलाम में दूसरा ओपन होगा।
ये समिति ने प्रदान की है। अब ये डिटेल्स 13 नाम आप यहाँ पर इस वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर ये नाम दिए गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ की। यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो आई है समितियों की चर्चा हुई है। समितियां, मंत्रिमंडलीय समितियां। तो मंत्रिमंडल जो होता है, कैबिनेट जो होती है, उसकी कुछ स्थायी समितियां होती है, उनकी हम बात करेंगे कौन कौन सी स्थायी समिति होती है और इनका गठन किसके द्वारा किया जाता है, प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। और इन समितियों में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, जो विभिन्न पदों होते हैं उन पर नियुक्ति करती है। दूसरी आवास पर मंत्रिमंडलीय समिति, तीसरी होती है आर्थिक मामलों पर की मंत्रिमंडलीय समिति जिसके बारे में हमने बात की। चौथी होती है कि संसदीय मामलों की मंत्रिमंडल समिति, पांचवी होती है राजनीतिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति और छठवीं होती है सुरक्षा मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति। और इन सब समितियों की अध्यक्षता कौन करते हैं, तो प्रधानमंत्री इन समितियों की अध्यक्षता करते हैं। इसके अलावा भी प्रधानमंत्री चाहें तो समितियां बना सकते हैं और अगर उसमें प्रधानमंत्री सदस्य हैं तो उसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होंगे और सदस्य नहीं है तो फिर दूसरे कोई मंत्री सदस्य हो सकते हैं। तो ये याद रखिएगा। और ये इनका उल्लेख संविधान में नहीं है, मंत्रिमंडलीय समितियों का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है। चलिए अब बात करते हैं हम दूसरे प्रश्न की। दूसरा हमारा प्रश्न है कि वैज्ञानिकों ने हाल ही में किस आकार की नई कोशिकाओं की खोज की है। तो ये जो नए आकार की कोशिकाओं की खोज की गई ये है स्कूटोइड। स्कूटोइड एक प्रकार का नया आकार है। डिटेल में इसकी चर्चा करते हैं क्या है आखिर ये। तो अमेरिका और स्पेन के वैज्ञानिकों ने खोज की है एथलीपियल कोशिकाओं के अध्ययन किया है और ये एथलीपियल कोशिकाओं की जो मानव कोशिकाएं हैं उसमें एक नया आकार खोजा गया है, इसका नाम है स्कूटॉइड। स्कूटॉइड की हम बात करें तो इसमें एक और 5 किनारे होते हैं। आप देख पाएंगे एक और जो है इसमें कितने नीचे की तरफ देखेंगे तो 5 किनारे होंगे एक तरफ, और दूसरी तरफ इसमें देखेंगे तो दूसरी तरफ 6 किनारे होते हैं और लंबे किनारे की ओर जो है त्रिकोणीय क्षेत्र इसमें होता है। तो यहाँ पर इस तस्वीर में आप देख पाइएगा इस प्रकार की ये जो है कोशिकाएं होती हैं। अब हम बात करेंगे एपिथेलियल कोशिकाओं के बारे में। तो एपिथेलियल कोशिकाएं या ऊतक, वो ऊतक होते हैं जो 4 ऊतकों में से एक है जो शरीर के लिए सुरक्षा कवच का प्रदान काम करते हैं और इन्हें शरीर की सेल वॉल लाइनिंग का निर्माण इन्हीं ऊतकों के द्वारा किया जाता है और उन्हीं में से एक ऊतक ये है। तो इसके बारे में हमको इतना याद रखना है। बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। तो अगला हमारा प्रश्न है कि अमेरिका ने किस आतंकवादी को वैश्विक आतंकवादी के रूप में घोषित किया है। तो अभी हाल ही में आतंकवादी के रूप में घोषित किया गया और इसका नाम है अब्दुल रहमान अल दाखिल। याद रखिएगा अब्दुल रहमान अल दाखिल इसको घोषित किया गया है। अब बात करते हैं हम इसकी डिटेल के बारे में। तो अमेरिका ने लश्कर तैयबा के कमांडर, लश्कर तैयबा का कमांडर है ये अब्दुल रहमान अल दाखिल, इसको पाकिस्तान में सक्रिय जो आतंकवादी गुट हैं और उसमें से 2 और वित्तीय सहायक हैं जो इसको सहायता प्रदान करते हैं, उनका नाम है हमीद उल हसन और अब्दुल जब्बार। इन तीनों को जो है विशेष वैश्विक आतंकवादी के दर्जे में इनको शामिल किया गया है। अब्दुल रहमान की बात करें तो ये जम्मू क्षेत्र में, भारत के जम्मू क्षेत्र में आतंकी संगठन का संभागीय कमांडर हुआ करता था, यानी कि भारत के अंदर ये काफ़ी सक्रिय रहा है।
अब हम बात करते हैं लश्कर तैयबा की। लश्कर तैयबा यह दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा इस्लामिक आतंकवादी संगठन है और इसकी स्थापना की गई थी हाफिज सईद के द्वारा अफगानिस्तान के अंदर। और लश्कर तैयबा का मतलब होता है, लश्कर का मतलब फौज और तैयबा मतलब शुद्ध या पवित्र, पवित्र फौज इसे कहा जाता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर अमेरिका की। अमेरिका की राजधानी क्या है? तो अमेरिका की राजधानी जो है यहाँ पर आपको पता है वाशिंगटन डीसी है। राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप और मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और एक अमेरिकी डॉलर के अंदर 68 इंडियन रुपीस होता है। यहाँ पर आप देखिएगा ये अमेरिका का जो है नक्शा है। यहाँ पर अमेरिका है, ये मुख्य भूमि है और ये अलास्का है जो कि रशिया से अमेरिका के द्वारा खरीदा गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो केंद्र सरकार ने चीन और किस देश से सोलर सेल के आयात पर 25% संरक्षण शुल्क लगाया है? तो अब हम समझेंगे संरक्षण शुल्क क्या होता है। तो ये चाइना के साथ साथ मलेशिया, इन दो देशों से जो आयात किया जाता है सोलर सेल, सिर्फ इन दो देशों पर लगाया और किसी देश पर नहीं लगाया है। क्यों है, क्या लगाया है, इसकी हम चर्चा कर लेते हैं आखिर। तो भारत ने चीन और मलेशिया से आयातित होने वाले सोलर सेल, यहाँ पर आप देख पाएंगे ये सोलर सेल है और इस पर 25% का सुरक्षात्मक शुल्क लगाया है। और ये सुरक्षात्मक शुल्क क्या होता है कि जब हम घरेलू जो हमारे देश के अंदर जो सोलर सेल का निर्माण करते हैं उनको मदद करना चाहते हैं, तो हमने क्या कर दिया कि चाइना से जो सस्ता आयात किया जाता था सोलर सेल, उस पर शुल्क लगा दिया। उससे क्या हो जाएगा, उसकी कीमत बढ़ जाएगी और जो घरेलू जो हमारे विनिर्माणकर्ता हैं यानी कि जो मैन्युफैक्चरर हैं उनको इससे फायदा होगा। तो इसलिए हमने इस पर शुल्क लगाया है। और भारत में लगभग 85% जो सौर सेल होते हैं वो चाइना से ही आयात किए जाते हैं। इतना हमको इसके बारे में याद रखना है। अब हम बात कर लें यहाँ पर मलेशिया की। तो मलेशिया की राजधानी क्या है? तो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर। प्रधानमंत्री कौन है? तो महाथिर मोहम्मद। और महाथिर मोहम्मद विश्व के सबसे एज्ड 92 उम्र के जो है प्रधानमंत्री बने हैं, जिनका 92 साल में 92 साल में प्रधानमंत्री बने हैं। यहाँ की मुद्रा है मलेशियन रिंगेट और एक मलेशियन रिंगेट में 16.95 यानी कि लगभग 17 इंडियन रुपीस होते हैं। और यहीं पर जो है जाकिर नाइक छुपा बैठा है, छुपा तो नहीं बैठा, ओपन है वहां पर, लेकिन हमने उस पर प्रत्यर्पण की बात की थी, लेकिन उन्होंने मलेशिया ने देने से मना कर दिया है। तो इतना इसके विषय में हमें याद रखना है। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है मलेशिया, ये मलेशिया आपको देख पाएंगे, ये जो है इधर मलेशिया है, इधर भी मलेशिया है और ये वाला जो क्षेत्र है ये भी मलेशिया का ही क्षेत्र है। चलिए हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि जून में 8 कोर सेक्टर की वृद्धि दर कितनी रही? तो 8 कोर सेक्टर जो है उनकी वृद्धि दर 7.6% रही है और ये काफ़ी ज़्यादा है, पिछले कई समय में सबसे ज़्यादा ये प्रतिशत वृद्धि दर रही है। डिटेल में हम देख लेते हैं आखिर ये है क्या। तो देखिए 8 बुनियादी उद्योग जिनकी वृद्धि दर जून में 7.6% रही है और ये पिछले 7 महीनों में सबसे ज़्यादा है। यहाँ पर आप इसमें देखिएगा जून 2017 और जून 2018 में कंपैरिजन इस फोटो में करके दिखाया गया है। तो जो रेड कलर के कॉलम्स हैं वो किसके हैं, जून 2018 के हैं, और जो येलो कलर के कॉलम है वो जून 2017 के हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो है कोयला यानी कि कोल में इस बार कितना रहा है, 11.5% की वृद्धि। वहीं देखेंगे रिफाइनरी प्रोडक्ट्स में भी 12% की वृद्धि और 13.2% की वृद्धि सीमेंट के अंदर हुई है और इस प्रकार ओवरऑल 6.7% की वृद्धि दर्ज की गई है। जबकि इस बार कौन से दो सेक्टर जिनमें कमी हुई है, तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा क्रूड ऑयल के अंदर थोड़ी सी कमी हुई है और नेचुरल गैसेस के अंदर कमी हुई है। बाकी सभी सेक्टर्स में बढ़ोतरी ही हुई है इस बार। तो सीमेंट, रिफाइनरी और कोल सेक्टर इनने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और इन्हीं के द्वारा जो है इस पूरी प्रगति को हासिल किया गया है। और नवंबर 2017 में दर्ज की गई थी सबसे ऊंची 6.9%, उसके बाद ये दूसरे नंबर पर 6.7 पिछले 7 महीनों में सर्वाधिक ये है। चलिए अब हम ये समझ लेते हैं आखिर 8 बुनियादी उद्योग कौन कौन से हैं, किन को शामिल किया जाता है। तो इसमें शामिल किया जाता है नंबर 1 सीमेंट को, नंबर 2 रिफाइनरी को, नंबर 3 कोल यानी कि कोयले को, नंबर 4 फर्टिलाइजर यानी उर्वरक को, नंबर 5 स्टील को, नंबर 6 नेचुरल गैसेस को, नंबर 7 इलेक्ट्रिसिटी को और नंबर 8 क्रूड ऑयल को। तो ये जो है इनको शामिल किया जाता है किसके अंदर, 8 बुनियादी उद्योगों के अंदर। तो ये हमें इसके बारे में याद रखना है। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि IOC Fortune 500 सूची में कितनी भारतीय फर्मों को शामिल किया गया। तो ये IOC नहीं है, यहाँ पर ये मिसप्रिंट है। फॉर्च्यून जो 500 सूची है उसके अंदर कितनी भारतीय फर्म्स को शामिल किया गया है, तो ये जो है 7 भारतीय फर्मों को इसके अंदर शामिल किया गया। डिटेल में हम चर्चा करते हैं कौन कौन सी 7 फर्में हैं और क्या है इसकी डिटेल। तो अमेरिकी पत्रिका है फॉर्च्यून, वो हर साल जारी करती है सूची और दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों की सूची जारी करती है। और इस शीर्ष 500 जो कंपनियां हैं उसमें 2018 की सूची में भारत की 7 भारतीय कंपनियों को इसमें शामिल किया गया है। और इसमें से जो सरकारी कंपनी है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन यानी कि IOC, ये भारत की सबसे बड़ी कंपनी के रूप में इसे शामिल किया गया है। यानी इस लिस्ट के अंदर भारत की सबसे बड़ी कंपनी कौन, ये है IOC है। और ये किस नंबर पर है, तो ये 137वें स्थान पर है, याद रखिएगा। इस सूची में 137वें स्थान पर, लेकिन भारत की सबसे बड़ी कंपनी है, इसी को शामिल किया गया। वहीं रिलायंस की बात करें, रिलायंस को 148वें स्थान पर शामिल किया गया और पिछली बार वो 53 स्थान नीचे थी, याद रखिएगा 53 स्थान नीचे थी, लगभग 200 से नीचे थी और फिर 200 से ऊपर इस बार शामिल किया गया है। इतना इसके विषय में हमें याद रखना है। अब हम बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की। यहाँ पर बात आई है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की, तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की स्थापना 1959 में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली के अंदर। इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, संजीव सिंह जो है इसके अध्यक्ष हैं। और ये सबसे बड़ी, भारत की सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन कंपनी है और इसको महारत्न कंपनी का भी दर्जा दिया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न है कि आरबीआई द्वारा रेपो रेट को बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है। तो आरबीआई के द्वारा जो रेपो रेट है उसको बढ़ाकर जो कर दिया गया है 6.50% कर दिया गया। रेपो रेट बढ़ाई है 6.50, क्यों बढ़ाई है, क्या इसकी डिटेल हम देखते हैं। तो रिजर्व बैंक ने चालू वित्तीय वर्ष कौन सा है, तो ये वित्तीय वर्ष, और वित्तीय वर्ष कब से स्टार्ट होता है, 1 अप्रैल से, याद रखिएगा। तो चालू वित्तीय वर्ष कब से होगा, 1 अप्रैल 2018 से लेकर तो 31 मार्च 2019 तक, ये चालू वित्तीय वर्ष है। इसकी तीसरी द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा जो करता है, मौद्रिक नीति की समीक्षा करता है आरबीआई, और उसने 0.25% की वृद्धि की है रेपो रेट में और इसे बढ़ाकर कर दिया 6.50। पहले कितनी थी, 6.25 थी, और इसमें 25 बढ़ा के 6.50 कर दिया है। वहीं रिवर्स रेपो रेट की बात करें तो इसको भी बढ़ाकर 6.25 कर दिया गया है। और मौजूदा ब्याज दरों में वृद्धि से क्या होगा, आने वाले समय में बैंकों से कर्ज लेना जो है महंगा हो सकता है। क्यों हो सकता है इसकी हम चर्चा कर लेते हैं। पहले बात करते हैं आरबीआई की। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, तो 1 अप्रैल 1935 की हुई थी और उसका मुख्यालय कहाँ है, मुंबई के अंदर। और गवर्नर कौन है इसके, उर्जित पटेल। अच्छा चलिए अब हम दूसरी इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करते हैं जो रेपो रेट है। क्या है रेपो रेट? आखिर रेपो रेट क्या है? तो रेपो रेट वह दर होती है जिस पर बैंकों को आरबीआई कर्ज देता है, यानी बैंक आरबीआई से जिस दर पर कर लेते हैं वो जिसे हम रेपो रेट कहा जाता है। अब बैंक को अगर आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दी तो क्या होगा कि बैंकों को भी अपनी रेपो रेट बढ़ानी पड़ेगी, अपनी ब्याज दर ग्राहकों से वसूलने वाली बढ़ानी पड़ेगी, और इसीलिए क्या हो जाएगा, मार्केट से अब पैसा लेना, लोन लेना बैंकों से महंगा हो जाएगा। अब रिवर्स रेपो रेट की हम बात करते हैं कि रिवर्स रेपो रेट क्या होती है। तो ये रेपो रेट का जस्ट उल्टा होता है। इसमें क्या होता है, ये वह दर होती है जिसमें बैंकों को उनकी ओर से जो आरबीआई में पैसा जमा किया जाता है उस पर ब्याज मिलता है, तो इसको कहा जाता है रिवर्स रेपो रेट। और इसको बढ़ाने से क्या फ़ायदा मिलता है, तो देखिए इसको बढ़ाने से फ़ायदा ये मिलता है, जब मार्केट के अंदर पैसा ज़्यादा हो जाता है, यानी लोन ज़्यादा बढ़ दी बैंकों ने, तो क्या करता है आरबीआई उसकी ब्याज दर बढ़ा देता है, और उस बढ़ी हुई ब्याज दर से बैंक क्या करते हैं, फिर लोन लोगों को देने की अपेक्षा आरबीआई में पैसा ज़्यादा जमा कराना सहूलियत समझते हैं, क्योंकि वहाँ पर रिटर्न की गारंटी बहुत अच्छी होती है, और इसलिए फिर जो है वो बैंकों, जो बैंक है वो रिजर्व बैंक के अंदर पैसा जमा करवा देते हैं और उससे जो मार्केट का पैसा है वो वापस आ जाता है। तो ये होता है आरबीआई रेपो रेट और रिजर्व रेपो रेट। चलिए बात करते हैं आठवें प्रश्न की, जो कि राज्य घटनाक्रम से है कि जैव ईंधन नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना गया। तो हाल ही में भारत सरकार ने नीति जो है लागू की गई थी और इसको अपने यहाँ लागू करने वाला पहला राज्य बन गया राजस्थान। याद रखिएगा राजस्थान ने अपने यहाँ क्या लागू कर दी है, जैव ईंधन नीति या बायोफ्यूल नीति को लागू कर दिया है। अब इसकी क्या है डिटेल हम देखते हैं। तो राजस्थान सरकार ने बायोफ्यूल नीति, जो राष्ट्रीय बायोफ्यूल नीति 2018, उसको लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। और इससे क्या होगा, भारत सरकार ने कच्चे तेल के आयात में कमी लाने के उद्देश्य से और घरेलू स्तर पर जैव ईंधन के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए 4 जून 2018 को राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति घोषित की गई थी और उस नीति के तहत अब जो है राजस्थान ने अपने यहाँ इसको लागू कर दिया है।
अब हम बात करते हैं जैव ईंधन की। आखिर जैव ईंधन होता क्या है या बायोफ्यूल क्या होता है? तो फसल, पेड़ पौधे, गोबर, मानव मल, ये जो जैविक वस्तुएं होती हैं, इन्हें जो बायोमास कहा जाता है, इनमें ऊर्जा को, जो ऊर्जा होती है उसे ही जैव ऊर्जा कहा जाता है। और जेट्रोफा इसका खास बहुत बड़ा स्रोत है, जेट्रोफा यानी कि रतन ज्योति, याद रखिएगा। जैव ईंधन है उसे भी बायोडीजल बनाया जाता है। बात करते हैं हम राजस्थान की। तो राजस्थान की राजधानी क्या है? तो जयपुर है। मुख्यमंत्री है वसुंधरा राजे और राज्यपाल है कल्याण सिंह। यहाँ के इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य की बात करें तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव घाटी राष्ट्रीय उद्यान, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान और मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान और दर्रा अभ्यारण्य, ये यहाँ के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है और अभ्यारण्य है। बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। ये अगला प्रश्न है कि किस राज्य द्वारा देश के वीरों के सम्मान में 14 अगस्त को शहीद सम्मान दिवस मनाया जाएगा? तो ये मनाया जाएगा मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा। कहाँ मनाया जाएगा? मध्य प्रदेश के अंदर मनाया जाएगा। मध्य प्रदेश ने मनाने का फैसला किया है। डिटेल देखते हैं तो 14 अगस्त को जो सेना है या अर्धसैनिक बल है या पुलिस में कार्यरत मध्य प्रदेश के निवासी जो हैं, जिन्होंने युद्ध में या सैनिक कार्यवाही में या पुलिस जो है आंतरिक सुरक्षा के अंदर या नक्सलवाद या आतंकवाद गतिविधियों के दौरान अपने कर्तव्य पर रहते हुए प्राणों का उत्सर्ग किया है, तो उन लोगों की शहादत को याद करने के लिए, सम्मानपूर्वक स्मरण करने के लिए शौर्य दिवस के रूप में मनाएगा मध्य प्रदेश शासन। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? तो भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल यहाँ की आनंदीबेन पटेल और अभी हाल ही में अब यहाँ पर चुनाव होने वाले हैं। अब यहाँ के राष्ट्रीय उद्यानों की बात करें तो मध्य प्रदेश में भारत के सबसे ज़्यादा लगभग 11 राष्ट्रीय उद्यान, याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के अंदर ही हैं। उनमें से प्रमुख है कान्हा किसली जो सबसे पुराना है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ये घाटी नहीं है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान है, संजय राष्ट्रीय उद्यान है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, माधव राष्ट्रीय उद्यान है। तो ये यहाँ के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है और वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है। बात ये देखेंगे यहाँ पर नक्शे में, ये है मध्य प्रदेश। बात करते हैं अगले प्रश्न की, 10वां और अंतिम प्रश्न है कि किसे 2017 के लिए उत्कृष्ट सांसद का पुरस्कार प्रदान किया गया। याद रखिएगा 2017 के लिए किसे प्रदान किया गया है। बाकी अलग अलग जैसे नजमा हेपतुल्ला की बात करें तो उनको 2015 के लिए प्रदान किया गया है, ठीक है। वहीं गुलाम नबी आज़ाद की बात करें तो इनको 2016 के लिए प्रदान किया गया है। और भर्तृहरि महताब की बात करें, भर्तृहरि महताब को 2017 के लिए प्रदान किया गया है, याद रखिएगा। भर्तृहरि महताब को कब के लिए किया गया? 2017 के लिए प्रदान किया गया। डिटेल में इसकी चर्चा करते हैं। तो अभी हमारे राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, उन्होंने 5 सांसदों को सर्वश्रेष्ठ सांसद पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसमें माफ कीजिएगा, नजमा हेपतुल्ला को 2015 के लिए नहीं, 2013 के लिए जो है सम्मानित किया गया है। 2014 के लिए भाजपा के सांसद थे हुक्मदेव नारायण यादव, इनको सम्मानित। 2015 के लिए कांग्रेस के राज्यसभा के सांसद गुलाम नबी आज़ाद को और 2016 के लिए टीएमसी तृणमूल कांग्रेस के लोकसभा के सांसद दिनेश त्रिवेदी को और 2017 के लिए बीजू जनता दल या जो उड़ीसा का है, उसके सांसद हैं भर्तृहरि महताब, इनको पुरस्कार किया गया है। तो इतना हमको इनके बारे में याद रखना है। चलिए, ये थे हमारे आज के प्रश्न। अब हम बात करेंगे मैं भी ज्ञानी प्रतियोगिता 81 उत्तर उसके विजेताओं के। हमने प्रश्न पूछा था कि भारत में निजी क्षेत्र में सबसे बड़ा कर प्रदाता कौन है, और इसका सही उत्तर है सी, रिलायंस सबसे बड़ा कर प्रदाता है। सही उत्तर देने वालों में पहला नाम है राम कुशवाहा, सतना मध्य प्रदेश से। दूसरे हैं रामाराम गोर बाड़मेर राजस्थान से। तीसरे हैं मोहम्मद शाहरुख दिल्ली से। नंबर चौथे पे हैं जया शुक्ला कानपुर उत्तर प्रदेश से, और पांचवें हैं सुप्रिया दमोह मध्य प्रदेश से। आप सभी लोगों को बहुत बधाई, और आप भी चाहते हैं आपका नाम यहाँ पर आए तो दीजिए इस प्रश्न का उत्तर। हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन 8 कोर उद्योगों में शामिल नहीं? Option A cement, B refinery, C steel या डी ई कॉमर्स। और अपना उत्तर देते समय सबसे पहले उत्तर लिखें, उसके बाद अपना नाम लिखें और उसके बाद अपने प्रदेश और अपने शहर का नाम लिखना ना भूलें। कमेंट में उत्तर जरूर दीजिए। तो आज की बात हम करेंगे यही समाप्त। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।